हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल मैं हूरिदम आज मैं आपको बताऊंगी के कैनेडा में प्रिंट आउट्स कैसे निकालते हैं तो प्रिंट आउट्स निकालने के लिए आज हम आए हैं स्टेपल्स तो स्टेपल्स में चलते हैं तो सबसे पहले हम सिलेक्ट करेंगे प तो हमने वीजा जूस किया है, तो प्रोसेसिंग हो रही है, उसके बाद हमने जो भी इनकी पॉलिसी जाती है, हमें उन्हें टर्म्स अन कंडिशन होती है, उन्हें एक्सेप्ट करना होता है, आप देख रहे हो सक्रीम के ये इमेल आइडी है, स्टेपल्स वालों की, तो अब ह क्या करेंगे, इस इमेल आइडी पे हम अपने जो भी डॉकुमेंट्स है, वो मेल करेंगे, तो अभी हम मेल कर रहे हैं, तो इसके बाद जब हमने मेल कर दी, फिर इसको नेक्स करना है, ये पूछ रहे है, स्कैन और एंटर, प्रिंट टाइम रिलीस को, तो जो हमने जब मेल करती है, तब हमें कोड आता है, या तो हम मोबाइल पे आएगा, या तो स्कैन कर दो उस कोड को, बारकोड को स्कैन कर देंगे, या सिंपली हम फिल कर सकती है, तो अब हम यहाँ पे बारकोड स्कैन कर रहे हैं, तो अब हम यहाँ पे बारकोड स्कैन कर रहे हैं, तो अब हम रिव्यु दिखाएगा किस तरह कर डॉकुमेट है तो आपने यहां पर क्या करना है इसे बाद यह आता है कि आपकी ते अगर तो आपकी अगर अगर डॉकुमेंट यह उफ। तो सेम बेसे ही हमने सेलेक्ट किया कौन सा डॉक्यमेंटर प्रिंट करवाना है कलर कौन सा चाहिए उसका और कितनी कॉपिस चाहिए तो सिंपल नेक्स एंड इस दब तो मुझे देखिये प्रिंटर में से मारे प्रिंट आउट सा गए है तो एक बाद चेट करना अच्छा होता है कि हमने जो भी हमें अच्छे से प्रिंट आउट हुई है या ने और देन इस दब तो है ना इसी ना वैसे डिफरेंट हो है हमारे इंडिया से कि इंडिया में तो सिंपल वहाँ परस्न होते हो निकालते हैं यहां पर हमें खूदी प्रिंट आउट से निकालने पटे हैं मुझे नहीं आता था तो मेरे हस्पड़ ने मुझे सिखाया कि कैसे निकालते हैं तो देखां बहुत इसी है एंड सेशन जरूर करना होता है वनना आपका टैडिकार उसमें होता है कोई और ना ले जाए कहीं तो रिसीट के लिए प्रिंट रिसीट वो देखियो मैं दीख रही हूं बीच में मैं और मेरी हस्बेट तो यह हमारी आगई रिसीट जो फ्रेंज प्रेंज प्रेंज बीच लाइब शेर अबम चैनल रिद्वम अव गैनेडा